Hello everyone, welcome to Gyanalay. आइए आज हम बात करते हैं जो लोगों के दिमाग में कुछ कंफ्यूजन चल रहा है EMRS के ज्वाइनिंग को लेके कि मैम हमें कितने डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं, मैम क्या हम जाएंगे और जाते के साथ जब हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वहाँ पूरा हो जाएगा रिपोर्टिंग के टाइम पे तो उसके बाद हमें उसी समय ज्वाइन कर लेना है, मैम क्या हम अपना बैकपैक लेके जाएं अपने साथ, और इस तरह की जितनी और प्रॉब्लम्स है आइए उन सब का सोल्यूशन आज अपने इस वीडियो में हम देते हैं Gyanalaya के माध्यम से। तो उम्मीद करूंगी कि आप लोग मेरे साथ अंत तक जुड़े रहेंगे। आइए अपना ये वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूंगी कि जो लोग रिपोर्टिंग के लिए जा रहे हैं वो लोग अलग अलग जगह जा रहे हैं रिपोर्टिंग के लिए, ये हमें समझना होगा। जैसे जो स्टेट सोसाइटीज़ है वो डिफरेंट स्टेट्स की अलग अलग है। अगर कोई स्टेट सोसाइटी है जहां आप उड़ीसा में जा रहे हो, उड़ीसा के किसी स्कूल को आपको असाइन किया गया है तो आप उड़ीसा जा रहे हो, वहां के लिए आपको भुवनेश्वर रिपोर्ट करना है। अगर आप मध्य प्रदेश जा रहे हो वहां के लिए आपको भोपाल रिपोर्ट करना है। हर जगह के लिए अलग अलग रिपोर्टिंग ये दिया गया है। महाराष्ट्र के लिए आपको नासिक करना है। मेरे कहने का मतलब ये है कि जिस भी आप स्टेट सोसाइटी में रिपोर्ट करने जा रहे हो, ये वहाँ की स्टेट सोसाइटी है जो गवर्न करती है कि स्कूल्स कब से खुलेंगे और स्कूल कब बंद हो रहे हैं। अगर कहीं गर्मी की छुट्टियाँ ख़त्म हो गई है और वहाँ पे क्लासेस शुरू होने वाले हैं, इसका मतलब कि वहाँ पे आपकी ज़रूरत है। तो अगर आप रिपोर्टिंग करने जा रहे हो और स्कूल्स खुलने वाले हैं तो आपको क्वार्टर्स अलॉट कर दिए जाएंगे। आपको यही निर्देश दिया जाएगा आगे कि आपको वहाँ पे रुकना है, आपको वहाँ के सिस्टम को अडेप्ट करना है, एम्बियंस में अपने आप को आपको सुविधाजनक स्थिति में ले आना है ताकि आप बच्चों को पढ़ा सके, ताकि आप बच्चों के साथ एडजस्ट कर सके वहाँ। लेकिन अगर आप कहीं ऐसे जा रहे हो जगह पे, किसी ऐसे स्टेट में, किसी ऐसे स्टेट सोसाइटी में रिपोर्ट करने जहाँ पे कि अभी स्कूल खुलने में टाइम है, जैसे 1 जुलाई से स्कूल खुलेगा तो वहाँ पे और आपको अभी रिपोर्ट करना है, 10 दिन का सपोज गैप है, एक हफ्ते का गैप है, तो वहाँ पे आप वहाँ के जो नोडल ऑफिसर है उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हो, वहाँ पे जो प्रिंसिपल होंगे आप उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हो और उनसे रिक्वेस्ट करके जो कि है आपका ये ड्यूरेशन मतलब आपको दिया जा सकता है कि ये जो ड्यूरेशन हाथ में है, जो गैप है, उसमें जो कि आप घर जाएं और घर जाके फिर वापस आप आएं। तो ये देखिए हर स्टेट के लिए अलग अलग नियम है जो वहाँ की स्टेट सोसाइटी बनाएगी, जो वहाँ के प्रिंसिपल के निर्देश पे बन रहे होंगे और वहाँ के लोग गवर्न करेंगे। तो ये सब चीज़ें आपको जो कि है दिमाग में रखते हुए चलना है। इसलिए मेरा सजेशन आप लोगों को यही रहेगा कि आप लोग जो कि है अपने बैकपैक लेकर जाए, क्योंकि देखिए फाइनल डिसीजन जो है वो स्टेट सोसाइटी का है। अब वो जाने के बाद वहाँ पता चलेगा जब आप रिपोर्टिंग करोगे। अगर आप बिना बैग के चले गए, बिना बैकपैक के गए और वहाँ पे आपको रिपोर्ट करना रहा तो क्या पता आपको फिर वापस आना पड़े, घर काफ़ी दूर हो, आपको वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक लगे। लेकिन आप बैकपैक लेकर जाओगे तो वो आपके लिए प्रॉब्लमेटिक नहीं होगा।
तो देखिए, ये चीज़ अगर आप पहले चाहो क्लैरिफाई करना तो आप अपने नोडल ऑफिसर से क्लैरिफाई कर सकते हो। अगर आपको फिर भी कंफ्यूजन लगे आप एक बार नेस्ट पे भी कॉल करके पूछ सकते हो। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं, ये लोग डेट ऑफ ज्वाइनिंग जो है और स्कूल खुलने की जो प्रक्रिया है उस स्टेट की, वो जो कि है बहुत जल्दी ही शुरू हो जाएगी, तो बैकपैक ले जाना ही सही होगा आप लोगों के लिए। ये तो थी पहली चीज़। दूसरी चीज़ है, देखिए जो भी आप लोग फॉर्म्स, मतलब जो भी आप लोग ओरिजिनल ले जा रहे हो, चाहे फिर वो आपके अपॉइंटमेंट कम पोस्टिंग लेटर हो या फिर आपकी कैटेगरी सर्टिफिकेट हो या फिर आपके अगर आपने कहीं जॉब छोड़ा है, आपके एम्प्लॉयर से आपने NOC लिया है, तो हर किसी का दो दो कॉपी जो सेल्फ अटेस्टेड है वो ले जाना ही सही है आप लोगों के लिए, क्योंकि मिनिमम 2 कॉपीज़ की रिक्वायरमेंट तो पड़ती ही पड़ती है। अब आप किसी ऐसे जगह जा रहे हो, वहाँ पे अगर आपको जो कि है 2 कॉपी मांग दी जाए और आपके पास सिर्फ आपके ओरिजिनल हो, तो आप प्रॉब्लम में आ सकते हो, उस समय आपको थोड़ी असुविधा हो सकती है। लेकिन अगर आप पहले से ही खुद को आप प्रिपेयर्ड रखोगे, आपने सुना भी होगा कि prevention is always better than cure, तो ये वही चीज़ है कि आप खुद को प्रिपेयर करके जाओ, आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स सारे ओरिजिनल के साथ साथ 2 सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज़ लेके जाओ, ताकि आपको उसमें भी जो कि है कोई असुविधा न झेलनी पड़े। देखिए, एक और चीज़ आज अपने इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों के सामने डिस्कस करना चाहूँगी। देखिए, अभी भी ना बहुत जगह ऐसा है, अगर आप झारखंड की बात ले लो तो झारखंड में जो मॉडल स्कूल्स है, जो मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल है, जो कि आपको नामकुम में देखने को मिलेगा, आपको अनगढ़ा में देखने को मिलेगा, कांके है, मांडर है, ये सब सारे जगहों पे आपको देखने को मिलेगा, वो जो कि है अभी पूरे सिस्टमैटिक तरीके से चलना नहीं शुरू हुआ है। पर इसके साथ साथ पेपर में ही यही लिखा है कि इन लोगों ने ऐसा नहीं है कि छोड़ दिया है, इन लोगों ने कोशिश लगाई हुई है कि ये लोग जो कि स्कूल को हर दिन और बेहतर बनाएं, ये लोग स्कूल को और स्मूथली रन करें, फंक्शंस जो कि है और एफिशिएंटली करें, पर उसमें थोड़ा टाइम लगता है। तो आप लोगों को इन्हें भी टाइम देने की ज़रूरत है, क्योंकि पेपर में जो आज का आर्टिकल है वो यही था कि लोगों की जो इंटरेस्ट है, लोगों का जो एरिया ऑफ इंटरेस्ट है वो घट रहा है, पर और आवेदन जो जा रहे हैं वो काफ़ी कम गए थे, झारखंड की मैं बात कर रही हूँ स्पेसिफिकली। लेकिन ऐसा नहीं है कि यहाँ पे अगर आप जॉब करोगे तो आप लॉस में रहोगे। सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, उससे ज़्यादा फैसिलिटीज़ भी आपको दी जा रही है, जो पे स्केल है वो भी एक अच्छी पे स्केल से आप जॉब करना शुरू ही कर रहे हो। तो इसीलिए मेरी रिक्वेस्ट आप लोगों से यही है कि आप लोग पहले ही हार नहीं माने, डिफेक्ट ना निकालने की कोशिश करें। और जैसे स्पेसिफिकली झारखंड के लोग हैं या जो लोग और एप्लीकेशन फॉर्म्स भर रहे हैं, वो लोग बिल्कुल अपने एप्लीकेशन फॉर्म्स को भरे। अगर वो लोग की जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस वो मैच कर रही है, एज क्राइटेरिया के अंदर है, तो वो लोग बिल्कुल फॉर्म्स को भरे। क्योंकि देखिए अगर अभी से राइट फ्रॉम स्क्रैच इन लोगों ने एफर्ट्स डालने शुरू किए हैं तो ये करते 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 दिन पर दिन और बेहतर होते चला जाएगा और आप लोगों को सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाएगी। तो इसीलिए आप लोग टेंशन ना लें। अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो भी रिपोर्टिंग टाइम डेट असाइन किया जा रहा है जिस भी स्टेट द्वारा, आप लोग टाइमली वहां पहुंचे और अपने सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर जाएं। बैकपैक अगर हो सके तो वो भी लेकर जाएं, दो दो सेल्फ अटेस्टेड कॉपी सारे डॉक्यूमेंट्स की लेके जाएं और वहां पे जो कि है स्मूथली आपका ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसीजर कैरी हो जाएगा। I wish you all all the very best and please stay motivated, please think positive and please keep on extending your love and support to Gyanalay. Stay tuned to Gyanalay. हमें जो भी अपडेट्स मिलेंगे हम वो आपको इसी तरह फर्दर प्रोवाइड करते रहेंगे। So please like, share and subscribe our channel. Thank you.